सुरत मा टल भारत ये हिंदू फाउंडेशन द्वारा गुजरात नी चूटणी मा भाजपने समर्थन करवानी जोहरात आप पराक्षेप करता कही उस सवारे कईक बोले छे औने सांजे कईक बीजू गुजरात विधान सभानी चूटणी ना यूगल फुकाई गया चे त्यारे दरेक राजके पक्षोपासे मतदारों ने रिजवानी गनतरी ना दिवसो बाकी रहया चे त्यारे अटल भारती हिंदू फाउंडेशन द्वारा भारती जन्तपार्टी ने पूर समर्थन जहर करवाम आवियुचे तता तेम्न द्वारा तमाम नाघरिकों ने भाजपने मतापवानी अपपिल करी आगामी समयमा बेहजार चोविसमा वड़ा प्रधान नरिंद्र मोदी ने समर्थन करवानी वात अत्यार्थीज करवाम आवियुचे साथे जामादमी ना पार्टी ना अर्विन केजरिवाल पर आक्षेप करता कहवाम आवियुचे किते वो सवारे कैक बोले चाने सांजे कैक जुदुज निवेदन करे चे अटल भारती हिंदु फाउंडेशन ना युवा अध्यक्ष धिरज सिह जना आवियुचे कि अमारा राष्ट्रुय अध्यक्ष अरुन शुकला द्वार कहवाम आवियुचे के हल हिंदुवोन स्थान माटी तथा आदेश ना विकास माटे वाड़ा प्रधान नरेंद्र मोधिया ने तेमनी भारतीय जनता पाटी ने खुब जरुर्याद छे त्यारे अमारा फाउंडेशन द्वारा में भाजबने पोन समर्थन चोहर करिये चेता था गुजरात ने विधान सभाने चूटनी माँ भाजब एक मोटा पक्ष तरिकेज नहीं परंतु जंगी बहुमती थी विजेता थशेते विया में आशारा खिये चे अर्विन केजरिवाल पर आरोक मुकता धीरज सी जनावी हतू कि आगाउ राम मंदीर नो विरोध करना रात यारे गुजरात ने विधान सभाने चूटनी आवताज करी रहिया चे कि आमें गुजरातियों ने राम मंदीर ना दर्शन करवा लही जई शुता था माफतनी रे पूमत मेरा उशें हमारे अटल भारती हिंदू फाउंडेशन के राष्टी अध्यक्ष अरुन सुकला जी का कहना है कि हम लोग 2022 के चुनाव में भारती जनता पाटी को समर्थन करेंगे मैं अटल भारती हिंदू फाउंडेशन का राष्टी वाध्यक्ष हूँ आज मैं मीडिया के माध्यम से एलान करता हूँ कि गुजरात में भी 2022 के चुनाव में भारती जनता पाटी को अटल भारती हिंदू फाउंडेशन समर्थन करेंगी देखिए हम लगातार चुनाव प्रचार में और राज्यों में रहता हूँ संगठन के तरब से इसमें अरविंद केजिरिवाल का जो इस्टेंट है ये ये गुजरात में काम करने वाला नहीं है आने वाला जो समय है बहुत नस्दीक है चुनाव की गोसना हो चुकी है बहुत नस्दीक है भारती जनता पाटी गुजरात में गुजरात से ही गुजरात मौडल के नाम पे ही हम लोगों ने केंद्र में सरकार बनाया हम लोगों ने 18-20 राज्यों में सरकार बनाया है इसलिए अरबिंद केजरी वाल का ये जो लॉलीपप का काम है ये कुछ कोई सावित होने वाला नहीं है हम लोगों ने संगठन के तरव से अपने भाटल भारती हिंदू फाउंडेशन की तरव से इतना मेहनत किया जाएगा कि आने वाला जो समय है वो भारती जनता पार्टी का ही समय है युवाओं का समय है इसलिए युवाओं से भी अपिल है हमारे समाज के युवाओं से प्रद 2024 के लिए मजबूत किया जाए